जय आदिवासी, जय जोहार, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए हम बढ़ते हैं आगे। अब क्या हाइमेनोप्टेरा आ गया। हाइमेनोप्टेरा कौन करती रहती है? मधुमक्खी के हाई ले सीडी कंप्लीट है, कंप्लीट है। हमने पहले क्या पढ़ा? डिप्टेरा पढ़ा, लेपिडोप्टेरा पढ़ा, कोलियोप्टेरा पढ़ा, अब हाइमेनोप्टेरा का नाम आ गया। यह सर्वाधिक विकसित गण है और सबसे जीनियस है, सबसे क्या है? जीनियस है, यानी क्या है? जीनियस है। हाइमेनोप का मतलब होता है मेम्ब्रेन्स। अब देखेंगे टेरा का मतलब क्या होता है? विंग होता है। मधुमक्खी, सांपलाई और ततैया, इसमें कौन आता है? मधुमक्खी, सांपलाई और ततैया। आप देखो इंपॉर्टेंट बात है, इंपॉर्टेंट बात यह है, डिप्टेरा को क्या बोलते हैं? डिप्टेरा को मक्खियों का आर्डर बोलते हैं। लेकिन यहां तो सांपलाई आ गई। क्या आ गई? सांपलाई आ गई। सा का मतलब क्या होता है? यानी कि कहने का मतलब, मैं इसका अगर अर्थ निकालूं तो शा यानी कि देखना। किसको देख रहा है? मधुमक्खी को देख रहा है। अब सांपलाई को याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसी सांपलाई को पूछेगा कि सांपलाई आती है किस आर्डर के अंतर्गत, पहला ही आर्डर देगा डिप्टेरा। और हम वो सोच देंगे कि भाई मक्खी है और मक्खी का आर्डर तो सर ने बताया डिप्टेरा, लेकिन ऐसा मत करना क्योंकि सांपलाई जो आएगी वह हाइमेनोप्टेरा के अंतर्गत आएगी। यहां पर सांपलाई आ गई, ततैया आ गया। अब देखेंगे इसके लार्वा के मुखांग काटने और चबाने वाले होते हैं, परंतु इसके वयस्क में मुखांग चबाने और चाटने वाले हो जाते हैं क्योंकि मधुमक्खी आ जाती है, यानी वयस्क में अलग होते हैं। और इसके अलावा लार्वा में क्या होते हैं? काटने और चबाने वाले, लेकिन इसके वयस्क में मुखांग चबाने व चाटने वाले होते हैं। लार्वा पैर रहित होता है, हाइमेनोप्टेरा का लार्वा पैर रहित होता है और इसके लार्वा को ग्रब बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ग्रब बोलते हैं। डिप्टेरा के लार्वा को मेगट बोला था, डिप्टेरा के लार्वा को मेगट बोला था, लेकिन यहां पर लार्वा को क्या बोला? हाइमेनोप्टेरा के लार्वा को ग्रब बोला गया। क्या बोला गया? ग्रब। अब देखो मैं आपको याद करवाता हूं, एक ट्रिक से याद करता हूं। आपको यदि याद हो तो मधुमक्खी, मधुमक्खी क्या करती है? डांस करती है, डांस, है ना, डांस करती है। कैसा डांस करती है? एक तो दुम डोलन डांस करती है। तो आज से हम याद करेंगे कि मधुमक्खी गरबा करती है। क्या करती है? गरबा करती है, गरबा। गरबा को आप ग्रब से ले लेना, सीधा सा याद हो जाएगा कि मधुमक्खी के लार्वा यानी हाइमेनोप्टेरा के अंतर्गत जितने भी कीट आते हैं वो गरबा खेलते हैं। मधुमक्खी डांस करती है, दुम दोलन, और वो दो दो तरह के डांस होते हैं, उन डांस के ऊपर वो क्या करते हैं, अपने भोजन का पता लगाते हैं कि पास में है या दूर में है, है ना।
तो हमें ऐसा याद रखना है। तो मधुमक्खी क्या करती? डांस, डांस यानी गरबा। और मधुमक्खी का जो आर्डर है वो कौन आएगा? हाइमेनोप्टेरा। और हाइमेनोप्टेरा के जो कीट आएंगे उसको मैं ग्रब बोलूंगा, ठीक है, याद रखिएगा। आप देखेंगे एक है मस्टर्ड साफलाई, जिसको अपन बोलते हैं साफलाई अपन ने बोला है। तो मस्टर्ड साफलाई है यहाँ क्या है, यानी याद रखना टेट्रेडिनिडी के अंतर्गत आती है। हमको तो मस्टर्ड साफलाई का सीधा याद रखना है, यह हाइमेनोप्टेरा गण के अंतर्गत आती है। एथेलिया ल्यूगेंस प्रोक्सिमा, एथेलिया ल्यूगेंस प्रोक्सिमा ना दे, इसके ओविपोजिटर में आठ जोड़ी प्रोलेक्स उदर पर पाए जाते हैं। मतलब ये मस्टर्ड साफलाई है, इसका ओविपोजिटर। ओविपोजिटर होता क्या है? ओविपोजिटर क्या होता है? कोई कीट होता है, ये कीट क्या करता है, लास्ट में ऐसा ओविपोजिटर बना देता है अंडे देने के लिए, यानी कि ओविपोजिटर का निर्माण हो जाता है जो अंडे देने में क्या होता है, सहायक होता है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी के साथ मैं चलता हूं। जय हिंद, जय भारत।